हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से Atul study centre में स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं class-12th hindi का 2021 model paper लेकर आया हूँ। तीन घंटे पंद्रह मिनट समय रहता है और पंद्रह मिनट समय यानी पढ़ने के लिए रहता है और तीन घंटा लिखने के लिए रहता है। समझ में आया ना? तीन घंटा क्या करने के लिए रहता है? लिखने के लिए रहता है। ये तो आप सबको पता होगा। लेकिन आज का जो model paper मैं आपको दिखाने वाला हूँ, आप कॉपी कलम लेकर बैठ जाइए और उसका सोल्यूशन भी मैं बताऊंगा सारे क्वेश्चन का, ठीक है। एंड तक जरूर देखिएगा। चलो स्टार्ट करता हूँ खंड का। और इससे पहले मैं बता दूँ टोटल कितने नंबर का आता है। हिंदी गद्य से बहुविकल्पी और हिंदी पद्य से पाँच पाँच नंबर का आता है, यानी टोटल दस नंबर का आता है। ये आप सबको पता है। सौ नंबर का पूर्णांक आता है, यानी कि ये जो दस नंबर है बहुत बड़ा भूमिका निभाता है पूरा अच्छा नंबर स्कोर करने से, फोड़ने में आपको एग्जाम में, ठीक है। तो दस नंबर आपको बहुत ही आसान तरीके से मिलेगा, लेकिन इसके लिए काफ़ी याद करना पड़ेगा, ठीक है। अब चलिए स्टार्ट कर देता हूँ और कॉपी कलम लेकर जरूर बैठ जाइए। पहला है निंदारस, निबंधकार की रचनाकार हैं। तो निंदारस के निबंध के रचनाकार कौन है? हरिशंकर परसाई हैं। कौन है? हरिशंकर परसाई जी हैं। निंदारस निबंध के रचनाकार हरिशंकर परसाई हैं। पहला क्वेश्चन क्लियर। दूसरा क्वेश्चन अब देखिए, चिंतामणि निबंध संग्रह के रचनाकार हैं। चिंतामणि, तो ये हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी निबंध संग्रह के रचनाकार हैं। I hope समझ में जरूर आया होगा, ठीक है। अब आगे देखिए तीसरा, फटाफट बताऊं क्योंकि टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो आपका, ये मेरा हर एक संभव प्रयास आता है। अगला है बाबू गुलाब राय द्वारा रचित मेरी असफलताएं किस विधा पर आधारित है। बहुत ही अच्छी तरीके से बताया था और आएगा भी। ये है आत्मकथा का क्या है? आत्मकथा। बाबू गुलाब राय द्वारा रचित मेरी असफलताएं किस विधा पर आधारित हैं? आत्मकथा पर आधारित है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, कलम का सिपाही, कलम का सिपाही जीवनी विधा के लेखक हैं। कलम के सिपाही तो किसके हैं? अमृत राय के। किसके हैं? अमृत राय। कलम का सिपाही जीवनी विधा के लेखक कौन है? अमृत राय जी हैं। अगला हम देखते हैं ब्राह्मण पत्रिका। देखिए ब्राह्मण पत्रिका के संपादक है, बहुत बार इसे बताया हूँ मैं। तो ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कौन है? प्रताप नारायण मिश्र जी हैं। प्रताप नारायण मिश्र जी ब्राह्मण पत्रिका के संपादक थे, ठीक है। याद हुआ? आगे चलूं? चलो आगे है कृष्ण खंड काव्य के कवि नहीं है। कृष्ण खंड काव्य क्या है? कृष्ण खंड काव्य के कवि नहीं है। अब देखिए इसमें कहा है कवि नहीं है, तो नाभादास जी कृष्ण खंड काव्य के कवि नहीं थे। कौन? नाभादास। कौन? नाभादास। याद हो गया? कृष्ण अगर आ गया कि कृष्ण काव्य धारा के कवि नहीं हैं, तब नाभादास आप क्लिक करिएगा, लिखिएगा। अगला है ज्ञानपीठ पुरस्कार। ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है, यानी कि चार विकल्प दिए हैं, तो चार विकल्प दिए यानी कि चार लोग में से तीन लोग को मिला होगा, एक ही लोग को नहीं मिला होगा। तो वो कौन है कि जिसे ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है?
तो वो है मैथिली शरण गुप्त को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है। आगे देखते हैं हम अगला क्वेश्चन, रीत मुक्त काव्यधारा के कवि हैं। रीत मुक्त काव्यधारा के कवि कौन है? घनानंद। घनानंद क्या है? रीत मुक्त काव्यधारा के कवि हैं। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं फटाक से। घ हिंदी का प्राचीनतम महाकाव्य है। हिंदी का जो प्राचीनतम यानी कि बहुत दिन पहले से महाकाव्य है, घ वाला देखिए, हिंदी का प्राचीनतम, तो वह क्या है? श्री रामचरितमानस। ये आप सबको पता होगा कि पुराना श्री रामचरितमानस है। ठीक है, हिंदी का प्राचीनतम महाकाव्य है क्या? श्री रामचरितमानस। अगला है अज्ञेय, लास्ट है, अज्ञेय ने तार सप्तक का प्रकाशन किया। अज्ञेय ने तार सप्तक का प्रकाशन किया, यानी कि किस साल किया? तो भैया पहला सही है 1943 में, 1943 में अज्ञेय ने तार सप्तक का प्रकाशन किया है। अगला हम देखते हैं, देखिए अब जो 10 विकल्प थे, बहुविकल्पी जो आता है हिंदी गद्य हिंदी पद्य से मिला के, वह मैंने आपको बताया। अब देखिए इसमें आ जाता है तीसरा क्वेश्चन, दिए गए मह गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और ये टोटल कितने नंबर के हैं? 10 नंबर के हैं। कितने नंबर के हैं? टोटल 10 नंबर के। तो इसमें भी आपको दो विकल्प रहता है, अथवा करके लिखा रहता है, क्या रहता है? अथवा, अथवा लिखा रहता है, ये आप सबको पता है। तो दोनों मतलब जो भी आपको आता है वही वाला आपको करना है। अब नीचे वाला थोड़ा देख लीजिए, देखिए राष्ट्र का तीसरा अंग जन की संस्कृति, ये आप सब पढ़ लीजिएगा। अब उसी में से ये जो क्वेश्चन दिया गया है उसी में से छाट के इसको लिखना है, समझ में आ गया? उसी में से क्या करना है, छाट के आपको लिखना है। इसमें अथवा आ जाता है, चाहे आप उसको वाला करिए या तो इसके ये वाला कर लीजिए, दोनों में से तो एक तो आपको आता ही रहेगा जहाँ तक मुझे लगता है। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं, दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कहते आते थे यही अभी निर्देही, माता न कुमाता पुत्र कुपुत्र भले ही। माता कुमाता नहीं हो सकती, ये इसका जो अर्थ है, पुत्र कुपुत्र भले, यानी कि पुत्र जो है कुपुत्र भले हो सकता है लेकिन माता कुमाता नहीं हो सकती। ठीक है, इसको पढ़िएगा, बहुत मज़ा आता है पढ़ने में। चलिए अब आगे देखते हैं, और ये वाला बहुत अच्छे से पढ़िएगा, बहुत मज़ा आएगा। ठीक है, आगे हम देख लेते हैं, ये इतना है, और इसमें भी विकल्प दिया है कि इसके लेखक कौन है, ठीक है, इसके बारे में भी दिया गया है। अगला इसमें अथवा आ जाता है, क्या आ जाता है? अथवा, अथवा आ जाता है, चाहे ऊपर वाला करिए या तो नीचे वाला करिए, दोनों में से एक ही करना है, ना कि दोनों, दोनों मत करना भाई, एक ही करना है। कितना करना है? सिर्फ एक करना है, ये बात याद रखना आप सब, है ना। और इसमें हिंदी जो देखिए इसमें भी विकल्प है, ठीक है, इसमें भी विकल्प है आकाश और पृथ्वी का कोई भी तत्व किससे अज्ञात रह सकता है। ये आपको कहाँ, जब आप पूरा पढ़ेंगे और इसका अर्थ आता रहेगा जो ऊपर मैंने आपको बताया, अगर इसका अर्थ आता रहेगा तो आप कर ले जाएंगे। इसमें देखिए विकल्प दिया गया है, पांच विकल्प है टोटल, और दो दो नंबर का रहता है और दस नंबर बहुत ही आसान तरीके से आपको मिल जाता है यहाँ से। अब देखिए अगला आ जाता है, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए। आप जाके देखिएगा कि मैं जो महत्वपूर्ण जीवन परिचय बताया था उसमें से मिल रहा है कि नहीं। मैंने दो बताया, मतलब तीन बताया था, तीन में आपका दो मिल रहा है। Doctor A P J Abdul Kalam को बताया था और डॉक्टर हजारी प्रसाद को नहीं बताया था, वासुदेव शरण अग्रवाल को बताया था याद करने के लिए। जाके देखिएगा आपको पता चल जाएगा, ठीक है, इसको बताया था। और अगर आप देखना चाहते हैं सिर्फ ऐसे ही डाल दीजिएगा महत्वपूर्ण जीवन परिचय बाई Atul study सेंटर, या अगर इनकी वासुदेव शरण अग्रवाल का देखना है तो वासुदेव शरण अग्रवाल जीवन परिचय बाई Atul study सेंटर, ठीक है, तो आपको मिल जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों का उल्लेख कीजिए। और अधिकतम समय सीमा जो है अस्सी शब्द है, पाँच नंबर आपको मिलता है। कितने नंबर? पाँच नंबर मिल जाता है। तो इस बात को ध्यान रखना। अब देखिए इसमें इंपॉर्टेंट क्या है जीवन परिचय, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, रामधारी सिंह दिनकर, ये सब इंपॉर्टेंट है, लेकिन लिखना है आपको एक ही है, चाहे आपको जो ज़्यादा आता रहा हो, यानी कि जो सबसे अच्छे से एक्सप्लेन कर सकें उसी को लिखे, चाहे जयशंकर प्रसाद का हो, चाहे महादेवी वर्मा का हो, चाहे रामधारी सिंह दिनकर का हो। अब हम आगे देखते हैं, ये जो है आपके स्टेट के अनुसार दिया जाता है कि बहादुर तथा ध्रुव यात्रा कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, पंचलाइट तथा ध्रुव यात्रा कहानी का सारांश लिखिए, ठीक है, इस तरह का रहता है आपका ये वाला जो है। पाँच नंबर बहुत ही आसान तरीके से, क्योंकि इसमें फिक्स रहता है कि आपको यही लिख के आना है और ये दिया भी रहेगा, ये भी रहता है फिक्स, ये आप सबको पता होगा, स्टेट वाइज रहता है। अगला देखिए सातों क्वेश्चन भी, यहाँ से भी पाँच नंबर जो है आपको बहुत ही आसान तरीके से मिल जाता है, उठा लेते हैं आप सब, है ना। इसमें भी दिया आता है कि इसे ऐसे करो। आगे हम देखते हैं, और ये उसी के विकल्प हैं कि चाहे इसको करो या तो इसको करो, है ना, इसी अनुसार दिया गया है। देखिए अब आ जाता है आपका खंड खा, यानी कि संस्कृत। खंड का मैंने देखा पूरा हिंदी पे आधारित था, अब आ गया कहाँ पे संस्कृत आ जाएगा और इसमें रस छंद अलंकार आ जाएगा। देखते रहिए बस सिर्फ पहले खंड का क्लियर, खंड खा देखिए। अब देखिए यहाँ पर सात नंबर का आ जाता है आपका हिंदी गद्य संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए। अनुवाद करने के लिए आएगा धन्योयम भारत भारत देशम यत्र समुल्लसति जनमानस पावने भव, इसी प्रकार से है, पढ़िएगा बहुत मज़ा आएगा और इसका अर्थ आपको लिखना है, ठीक है भाई। अब हम देखते हैं आगे, चाहे इसको ऊपर वाला करिएगा और चाहे आपको विकल्प आ जाता है आपके पास, ठीक है भाई, चाहे आप इसे करिएगा। और अगला मैं आ जाता है, देखिए इसमें क्या है, ससंदर्भ, संदर्भ सहित इसका व्याख्या करना है, अनुवाद करना है, यानी कि विद्या विवादनम, चाहे आपको ऊपर वाला आता हो चाहे आपको ये नीचे वाला आता हो, सात नंबर आपको मिल जा रहा है आसानी से। सिर्फ आपको ये याद रहना चाहिए ये किस पार्ट से, कौन है इसके लेखक, यानी ये कौन से पार्ट से लिया गया है और इसका अर्थ क्या है। सात नंबर इजली आपको मिल जाता है, समझ में आया। अब हम आगे देखते हैं। आगे जो है आपका निम्नलिखित मुहावरों लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखते हुए अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। नौवां क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किसी एक का अर्थ लिखकर अपने वाक्यों में प्रयोग करना है। जैसे अपने मुंह मियाँ मीठू बनना, ईद का चाँद होना, घाव पर नमक छिड़कना। जैसे घाव हो जाता है अगर उस पर नमक डाल दिया जाए तो कितना दर्द होगा, तो यही चीज़ इसमें बताना है। तिल का ताड़ बनना, ये देखिए तिल का ताड़ बनना, ईद का चाँद होना, तो इसमें से क्या कह रहा है, सिर्फ एक को ही करना है, पूरे चार दिया रहेगा, चार चार में से सिर्फ आपको एक ही करना है, ये बात आप ध्यान रखना, इसको आप लिख लीजिए। अगला आ जाता है दसवां क्वेश्चन, संधि विच्छेद। ये संधि विच्छेद में महोत्सव, ये लगातार कई सालों से पूछा जा रहा है, इसको जरूर पढ़िएगा। आगे हम देखते हैं भवनम को संधि विच्छेद पाव का। आगे हम इसी प्रकार देख लेते हैं फटाफट, एक एक नंबर वाला मैं बता चुका हूं आपको। निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए। अनल, अनिल, पृथ्वी और आकाश, इसका करना है, देख लीजिए फटाफट। और निम्नलिखित वाक्यांशों में से किसी एक शब्द का चयन करके लिखिए, एक ही शब्द का चयन करके आपको लिखना है, चाहे जो एक ही करिएगा। आगे हम देखते हैं फटाक से, जिसकी उपमा ना दी जा सके। अगला है निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। शुद्ध अशुद्ध जानते हो ना, अगर उल्टा पुल्टा दिया है उसको सेटिंग से रख के उसको पढ़ना है। अगला है वीर रस अथवा करुण रस, दो रस में से एक रस आएगा उसको करना है। यमक उपमा, दो में से एक ही करना है। दोहा रोला एक को ही करना है, चाहे दोहा को करो चाहे रोला को करो चाहे सोरठा। देखिए दो इंपॉर्टेंट है, दो ही पढ़िएगा, दोहा पढ़ लीजिएगा और आप सब सोरठा पढ़ लीजिएगा, मज़ा आएगा। बल्कि रोला अगर नहीं पढ़ोगे ना तब भी चल जाएगा, दो पढ़ लीजिएगा, दोहा और सोरठा। और इस प्रकार से आपका कितना नंबर मिल जाता है, दो दो नंबर का रहा है सभी। देखिए दो तीन छः नंबर मिल जा रहा है। यहाँ से आपका कितना नंबर मिल रहा है टोटल छः नंबर तीनों में से मिल रहा है। और ये आपको याद भी हो गया होगा, जिस भी चीज़ का आपको परिभाषा उदाहरण नहीं आता होगा आप कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। आगे देखिए, आ जाता है अगला आपका प्रार्थना पत्र लिखने के लिए। मैंने प्रार्थना पत्र लिखने बता दिया था, फिर बता दूंगा आपको, ठीक है। अपने जनपद के किसी विद्यालय में शिक्षक के रूप में कार्य करने के लिए विद्यालय प्रबंधन के नाम अपना आवेदन पत्र लिखिए। इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो होता है भैया वह होता है विषय, क्योंकि जो एग्जामिनर होता है ना, जो आपकी कॉपी है चेक करेगा एग्जामिनर, वह क्या देखता है, वह विषय देख लेता है। क्या देखता है वह विषय, विषय में क्या लिखे हो और राइटिंग आपका क्या है। इसमें आपको राइटिंग और विषय पर विशेष फोकस करना है और ये बहुत आसान होता है लिखने के लिए। अब आ गया आपका लास्ट है निबंध, जो सबको यानी आप सबको इंतज़ार रहता है कि निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर अपनी भाषा शैली में निबंध लिखिए। आप किसी भी सब्जेक्ट का लिखिए जो ये दिया गया है पाँच छः छः में से किसी एक का भी लिखिए, लेकिन एक बात को आप सब ध्यान रखना है, यदि आपका छः नंबर में आ रहा है तो लगभग आपको छः हेडिंग लिखना है, क्योंकि इसमें हेडिंग इंपॉर्टेंट होता है। अगर सात नंबर का आ रहा है तब भी छः हेडिंग लिख देंगे चल जाएगा। आठ नंबर का आ रहा है लगभग आपको कितना, सात से आठ हेडिंग लिखिए। जितना ज़्यादा आप हेडिंग बना ले जाते हैं, जितने भी ज़्यादा हेडिंग बनाएंगे उतना ज़्यादा आपको नंबर मिलेगा। तो भारत में कंप्यूटर का महत्व, दूसरा है भ्रष्टाचार, संक्रमण रोग, और मुझे लगता है आप सब इसी भ्रष्टाचार पे लिखेंगे, क्योंकि भ्रष्टाचार इस समय बहुत हो रहा है और भ्रष्टाचार के ऊपर आपको लिखना भी चाहिए। I hope कि मैं आपको समझाने में पूरा तत्पर रहा हूँगा। आप सब ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। ध्यान रखिएगा अपना, और फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय।